ये स्टारडम नहीं, जुआ है जुआ। आज जो स्टार टॉप पर है वो कल नीचे भी आ सकता है और हमने कई सितारों को नीचे आते हुए देखा है। एक टाइम पर अमिताभ बच्चन भी बेहद बुरे दौर से गुजरे थे, लेकिन आज जिस एक्टर की हम बात करेंगे वो सुपरस्टार होने के बाद इस कदर गिरे और उन्होंने इतने बुरे दिन देखे कि शायद ही किसी स्टार ने इस तरह का बुरा दौर देखा होगा। और आपको मेरी ये स्टोरी सुनकर लग जाएगा कि दुश्मन को भी भगवान ऐसे दिन ना दिखाए। और हाँ, इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखें क्योंकि इस वीडियो के एंड में आप देख पाएंगे हमारी इस वीडियो के बिहाइंड the scenes. आज हम बात करेंगे एक्टर ronit roy और उनकी लाइफ के बारे में। तो आज कब की और कैसे में मैं आपको बताऊंगी कि एक्टर बनने के लिए इन्हें क्या क्या मेहनत करनी पड़ी, किस किस दौर से गुजरना पड़ा, क्यों सुपरस्टार बनने के बाद भी पेट भरने के लिए तक इन्हें बहुत कुछ करना पड़ा और कैसे बने वहां से टीवी के सबसे बड़े स्टार। ronit roy है तो बंगाली, लेकिन वो रहते थे नागपुर में। उनका जन्म नागपुर में ही हुआ, बट फादर ने अहमदाबाद में बिजनेस किया था। यही कारण है कि उनका बचपन अहमदाबाद में ही गुजरा। वहीं पर उन्होंने अपनी पढ़ाई की और कॉलेज की पढ़ाई के दौरान उन्होंने होटल मैनेजमेंट का कोर्स किया था। बॉलीवुड डायरेक्टर सुभाष घई ronit roy के फादर के बहुत ही करीबी दोस्त थे। यही कारण था कि उनके फादर कई बार मुंबई में सुभाष घई को विजिट करने आया करते थे और तब ronit roy सुभाष घई के आसपास का जो माहौल देखते थे, जो चकाचौंध देखते थे, वो चकाचौंध उन्हें बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्ट करती थी। किस तरह से स्टार्स आते हैं, सब लोग उनके पीछे एक हाय हेलो करने के लिए भी दौड़ते हैं, तो उन्हें ये स्टारडम एकदम हिट कर गया और उन्होंने डिसाइड कर लिया कि वो एक्टर बनेंगे। ronit roy ने जब अपने फादर को बताया कि वो एक्टर बनना चाहते हैं तो उनके फादर ने उन्हें सपोर्ट किया, लेकिन उनके फादर को मालूम था कि बॉलीवुड का काम बहुत ही रिस्की होता है, इसीलिए उन्होंने ronit roy से कहा कि तुम्हें एक बैकअप ऑप्शन भी रखना पड़ेगा, क्या पता अगर तुम एक्टर नहीं बन पाए तब क्या करोगे। वो नहीं चाहते थे कि रोनित किसी भी तरह फेल हो, इसीलिए उनके फादर के कहने पर ही ronit roy जब मुंबई आए स्ट्रगल करने के लिए तो उन्होंने साथ में वेटर की जॉब ज्वाइन की थी मुंबई के होटल सी रॉक में। जिस दौरान ronit roy ये वेटर की जॉब कर रहे थे उस दौरान वो सुभाष घई के घर पर ही रहा करते थे और वहां से होटल पर अपने काम के लिए जाया करते थे। वहां पर भी काफ़ी स्टार्स का आना जाना लगा रहता था और ronit roy के एक्टर बनने का सपना उन्हें और ज़्यादा चुभता जा रहा था। वो बॉलीवुड की तरफ बेहद अट्रैक्टेड थे, लेकिन अपने पापा की वजह से वो जॉब कर रहे थे। फिर एक दिन ऐसा हुआ कि ronit roy के फादर मुंबई आए हुए थे उनसे मिलने के लिए। सुबह ronit roy अपने फादर से मिलकर होटल चले गए, लेकिन दिन में जब वो अपने फादर के रूम पे गए तो उन्होंने देखा कि उनके फादर की डेथ हो चुकी थी। उनके फादर को अटैक आ गया था और ronit roy जब तक घर पहुंचे थे तब तक उनके फादर नहीं बच पाए थे। रोनित इस इंसिडेंट से बहुत ही ज़्यादा हिल गए थे।
वो जैसे तैसे अपने आप को हिम्मत देकर फिर से जॉब ज्वाइन करने के लिए गए, लेकिन उस दिन वो होटल में जा ही नहीं पाए। वो होटल के पास ही समंदर किनारे बैठ गए और गहरी सोच में डूब गए कि आगे उन्हें क्या करना चाहिए। अब तक रोनित को होटल में काम करते हुए 2 साल हो गए थे और उस दिन के बाद वो कभी भी उस होटल में गए ही नहीं। उन्होंने वो जॉब छोड़ दी थी और फाइनली अब सुभाष घाई को ज्वाइन कर लिया था। लेकिन वहाँ पर भी काम इजी नहीं था। वहाँ पर सुभाष घाई के फिल्मों के सेट पर वो उनके असिस्टेंट के भी असिस्टेंट थे। यही कारण था कि ronit roy को लगा कि इस तरह तो वो आगे कभी नहीं बढ़ पाएंगे। और एक दिन ऐसा हुआ कि ronit roy अपना काम ख़त्म करने के बाद माधुरी दीक्षित को एक बार उनका सीन नरेट कर रहे थे। ये चीज़ जब सुभाष घाई ने देखी तो उन्होंने पूरी टीम के सामने ronit roy को बहुत ज़ोर से डांट लगा दी। उस दिन ronit roy ने सुभाष घाई को बताया कि आप ही ने मुझे कहा था कि अपना काम ख़त्म करने के बाद दूसरों की हेल्प करो, इसी तरह से तुम यहाँ पर काम सीख पाओगे, तो मैं वही कर रहा था। उस इंसिडेंट के बाद ronit roy को बहुत ज़्यादा बुरा लग गया था, वो कहीं ना कहीं हर्ट हो गए थे और उन्होंने सोचा था कि अगर मैं असिस्टेंट का भी असिस्टेंट रहूँगा तो इस तरह से तो मैं डायरेक्टर कब बन पाऊँगा पता नहीं। यही कारण था कि उन्होंने रुख बदला और एडवर्टाइजिंग की दुनिया में आ गए। उस दौरान उन्होंने संजीव शर्मा और मंसूर खान को असिस्ट किया, क्योंकि एड फिल्म्स 10 दिनों में बन जाती हैं, इसीलिए उन्हें ये एड फिल्म्स में काम करने में मज़ा आ रहा था। वो एड फिल्म्स को एडिट किया करते थे और उसके लिए मॉडलिंग भी किया करते थे। इसी दौरान उनकी मुलाकात हुई कुणाल कपूर से, जो कि शशि कपूर साहब के बेटे हैं। कुणाल कपूर के लिए उन्होंने एक एड फिल्म को एडिट किया था और तभी कुणाल कपूर से उनकी अच्छी दोस्ती हो गई थी। कुणाल कपूर के थ्रू ही ईयर 1992 में ronit roy को मिली उनकी पहली फिल्म, यानी कि फिल्म jaan tere naam. ये फिल्म जब रिलीज हुई तो ये फिल्म सुपर हिट रही और इसका गाना akkha india janta hai ब्लॉकबस्टर सॉन्ग रहा। इस फिल्म ने और इसके songs ने ronit roy को रातों रात स्टार बना दिया था और उन्होंने एक टाइम पर सोचा था कि जैसे ही मैं स्टार बन जाऊंगा मेरी लाइफ इजी हो जाएगी, मैं ऑडी कार खरीदूंगा, लग्जरियस फ्लैट्स में रहूंगा, एक अच्छी जिंदगी जीऊंगा। लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। इस दौरान रोनित कपूर ने कुछ फिल्में की जिनमें से थी जुर्माना, जय मां वैष्णो देवी, रॉक डांसर और बॉम्ब ब्लास्ट। ये सभी फिल्में हिट होना तो दूर, एवरेज तक नहीं हुई। ronit roy जिनसे बहुत ही ज़्यादा एक्सपेक्टेशन थी, वो किसी भी एक्सपेक्टेशन पर खरे नहीं उतरे थे और अब वो टाइम आ गया था जब उन्हें रोल्स मिलना ही बंद हो गए थे। इसी दौरान ronit roy की गुरु यानी कि सुभाष घाई एक फिल्म बना रहे थे। ये फिल्म थी परदेस। इस फिल्म के लिए लीड एक्टर के रोल के लिए शाहरुख खान फाइनल हो गए थे और सेकंड लीड की जब बारी थी तो पूरे मुक्ता आर्ट्स में ये बात थी कि इस फिल्म में तो ronit roy को ही कास्ट किया जाएगा। लेकिन जिस दिन ये फिल्म अनाउंस हुई उस दिन रोनित का नाम नहीं आया। सुभाष घाई ने सेकेंड लीड के लिए अपूर्व अग्निहोत्री को ले लिया था। उस दिन ronit roy को बहुत ही बुरा लगा क्योंकि उनके फादर की डेथ के बाद सुभाष घाई इकलौते ऐसे इंसान थे जिन्हें वो अपने फादर मानते थे और जब उन्हें ज़रूरत थी तब उनकी मदद नहीं कर पाए सुभाष घई, तो ronit roy को बहुत ज़्यादा बुरा लगा। लेकिन उन्होंने कभी भी इस बात को सुभाष घई के साथ शेयर नहीं किया। इनफैक्ट इस फिल्म के बाद रोनित ने सुभाष घई से कुछ भी सवाल नहीं किया। उन्होंने बस सुभाष घई से इतना पूछा कि उसे क्यों लिया। तो इस पर सुभाष घई ने उन्हें जवाब दिया कि क्योंकि अपूर्वा के पिता से मैंने वादा किया हुआ था, इसीलिए मैं अपना वादा निभा रहा हूँ। तब ronit roy ने जैसे तैसे अपने आप को समझा लिया। ronit roy ने खुद को तो समझा लिया, लेकिन वक्त उन्हें अभी बहुत कुछ समझाने वाला था। अब ronit roy की लाइफ ऐसी गिरी ऐसी गिरी कि उनके लिए संभलना बहुत ही मुश्किल हो गया। एक्चुअली जिस दौरान ronit roy ने फिल्म की थी jaan tere naam, उस दौरान वो शादीशुदा थे। उन्होंने दिलीप साहब की नेफ्यू से शादी की थी और उनके साथ उन्हें एक बेटी भी थी। क्योंकि ronit roy कुछ कमा नहीं रहे थे, उनकी लाइफ में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ गई थी और इस बुरे वक्त में ronit roy ने बहुत ही ज़्यादा पीना शुरू कर दिया था। यही कारण था कि उनकी उनकी wife के साथ बन नहीं रही थी और उनकी बीवी उनकी बच्ची को लेकर उन्हें छोड़कर यूएस चली गई थी। ronit roy ज़िंदगी में बिल्कुल अकेले हो गए थे। तब उनके काम आए उनके वो भाई जिनकी उन्होंने तब मदद की थी जब ronit roy स्टार बने थे, और अब रोहित रॉय की बारी थी कि वो रोनित की मदद करे। इधर जहां ronit roy रुपए रुपए के मोहताज थे, वहीं अगर बात करें रोहित रॉय की तो उस दौरान उनका शो स्वाभिमान काफ़ी हिट हो गया था और उनकी कंडीशन काफ़ी अच्छी थी। वो एक अच्छी पोजीशन पे थे, वो एक अच्छी लाइफ अफोर्ड कर पा रहे थे और वो अपने भाई को इस हालत में नहीं देख सकते थे, इसीलिए उनसे जो बन पड़ा उन्होंने अपने भाई की हमेशा मदद की। कई बार ronit roy कई बार्स में जाते, ड्रिंक करते, तो उनके बिल्स भी रोहित रॉय ने ही चुकाए थे। इनफैक्ट कई महीनों तक ronit roy जब उनका मन नहीं लगता था तो वो पैदल पैदल 4 किलोमीटर चलकर अपने भाई रोहित रॉय के पास चले जाया करते थे, जहां पर उनकी माँ भी रहती थी। उन्हीं के साथ वक्त स्पेंड करते थे और खाना खाकर भी वहीं से आते थे। जब ronit roy को लगा कि यार मैं 4 किलोमीटर चलकर जाता हूँ, फिर खाना खाता हूँ, फिर वापस 4 किलोमीटर चलकर आता हूँ, तो उन्हें एक टाइम बाद थोड़ा गिल्ट महसूस होने लगा कि सिर्फ खाने के लिए मैं इस तरह से रोज़ रोज़ अपने छोटे भाई के यहाँ पर कितने दिनों तक जाऊँगा। यही कारण था कि उन्होंने अपने भाई के यहाँ जाना छोड़ दिया और खुद ही घर पर बैठकर अपने खाने का इंतज़ाम करते थे। और खाना भी क्या होता था, वो 2 पाव लेते थे, उसे पानी में डुबोते थे ताकि वो फूल जाए और खाने में ईजी हो जाए। बस यही था उनका खाना और ऐसा उन्होंने कई महीनों तक करा। अगर आपको मेरी ये बात में थोड़ा सा भी डाउट लगता है तो आप ऑनलाइन जाकर ronit roy के इंटरव्यू सर्च कर सकते हैं। उन्होंने कई इंटरव्यूज़ में इस किस्से का, इस इंसिडेंट का जिक्र किया है। जिंदगी इस कदर बीत रही थी कि काम तो दूर, यहाँ पर खाने को तक नहीं था। इसी दौरान ronit roy कहीं जितेंद्र से मिले और उन्होंने ronit roy को एक बहुत ही अच्छी सीख दी। उन्होंने ronit roy को बताया कि तुम कभी भी ज़िंदगी में सीढ़ी मत चढ़ना, क्योंकि सीढ़ी नीचे से ऊपर जाती है और जब हम गिरते हैं तो डायरेक्ट ऊपर से सीधे नीचे ही आते हैं। तुम एक पेड़ बनना, एक पेड़ की तरह अपनी जड़ों को फैलाना, ताकि अगर एक तरफ से तुम्हारा रास्ता रुक जाए तो तुम दूसरी तरफ से फैल सको और तुम्हारी ग्रोथ को कोई भी नहीं रोक सके। जितेंद्र की बात से उन्होंने एक बहुत बड़ा ज्ञान लिया और इसके बाद जो ronit roy आगे फिर से एक्टिंग में आने की सोच रहे थे, उन्होंने अपना दूसरा दिमाग लगाया और अपना दूसरा बिजनेस स्टार्ट किया। ये बिजनेस था बॉडी गार्ड्स का, सिक्योरिटी गार्ड्स का। सेलिब्रिटीज़ कहीं भी इवेंट में जाते हैं तो उन्हें बाउंसर्स की ज़रूरत पड़ती है और ronit roy ने यही काम करना शुरू कर दिया। इनिशियली जब इनकी कंपनी स्टार्ट हुई ही थी तब ronit roy ने खुद बाउंसर का काम किया था उन स्टार्स के साथ जो एक टाइम पर उनके कॉम्पिटिटर्स थे, जिनके साथ एक टाइम पर उनका उठना बैठना था। और इनमें से कुछ स्टार्स तो ऐसे थे जो ronit roy के सुपर फैन थे और उन्होंने लाइन में खड़े होकर ronit roy के ऑटोग्राफ लिए थे। इस तरह से ronit roy ने अपना एक और बिजनेस खड़ा कर दिया जब उनके पास कुछ नहीं था, जब उनके एक्टिंग ने भी उनका साथ छोड़ दिया था। लेकिन इसी दौरान जब जितेंद्र से उनकी मुलाकात हुई थी तो उन्हीं के साथ उनकी मुलाकात हुई अब जितेंद्र की बेटी यानी कि एकता कपूर। और जहां तक बात करें एकता कपूर की, तो टीवी की जितनी समझ एकता कपूर को है, इंडस्ट्री में शायद ही उतनी समझ किसी और को होगी। तब एकता कपूर ने ronit roy को कास्ट किया सीरियल कसौटी जिंदगी में। उनका रोल था ऋषभ बजाज का। इनिशियली तो ronit roy को कुछ ही दिनों का रोल दिया गया था और उनकी पर डे की फीस थी 250 रुपए। इस 250 रुपए फीस से ronit roy इतने ज़्यादा खुश हो गए थे कि एक महीने की कमाई के बाद उन्होंने एक नोकिया का फ़ोन खरीदा था, वो भी इंस्टॉलमेंट्स पर। और इधर ronit roy के काम से एकता कपूर इतनी ज़्यादा इम्प्रेस हो गई कि उन्होंने कसौटी ज़िंदगी के साथ साथ क्योंकि सास भी कभी बहू थी में भी उन्हें काम दे दिया। 2002 से 2008 कब हो गया इन्हें पता ही नहीं चला। इसी दौरान इन्होंने एक फिल्म की। ये फिल्म थी अनुराग कश्यप की फिल्म उड़ान। इस फिल्म में ronit roy की एक्टिंग इतनी बेहतरीन थी कि उन्हें मिला बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर का फिल्म फेयर अवार्ड। और इस फिल्म के बाद ronit roy को टीवी और फिल्मों दोनों में बहुत ही गजब के ऑफर्स आने लगे। इसी दौरान ronit roy ने एक और सीरियल किया। ये सीरियल था अदालत। और इनकी पॉपुलैरिटी इतनी ज़्यादा हो गई थी कि अदालत के एक एपिसोड के लिए ये 1.5 लाख रुपए लिया करते थे। यानी कि जिन्होंने 250 रुपए पर एपिसोड से अपनी शुरुआत की थी वो आज 1.5 लाख पर एपिसोड कमा रहे थे। और इस सफ़र के लिए इन्होंने कितने पापड़ बेले ये तो आप खुद जानते हैं। और इसी के साथ ronit roy टीवी पर इतने ज़्यादा पॉपुलर हो गए कि उन्हें टीवी के अमिताभ बच्चन कहा जाने लगा। इधर अगर पर्सनल लाइफ की बात करें तो जैसे जैसे उनका करियर ट्रैक पर आया, उन्होंने अपनी पर्सनल लाइफ को भी ट्रैक पर लाना ज़रूरी समझा। यही कारण था कि 2003 में उन्होंने एक्ट्रेस मॉडल नीलम के साथ शादी कर ली और उनसे उनके एक बेटा और एक बेटी भी है। टीवी के सुपरस्टार पर्सनल लाइफ भी सेट। और जहां तक बात रही फिल्मों की, तो अब इतने पॉपुलर हो गई हैं कि इन्हें फिल्मों के भी गजब के ऑफर्स आने लगे। ये हमें नजर आए 2 स्टेट्स में, और 2 स्टेट्स में जो रोल इन्होंने किया वो कहीं ना कहीं इनकी पर्सनल लाइफ से ज़रूर मैच होता है। इसके अलावा student of the year, boss film और ठग्स ऑफ हिंदुस्तान में भी ये हमें नजर आए। वो ronit roy जिन्होंने सुपरस्टार बनने के बाद ऐसा टाइम देखा कि खाने तक के पैसे नहीं थे, वो आज फिर से अपना अच्छा टाइम ले आए थे। वो ronit roy जिनके हाथ में सुपरस्टार बनने के बाद 5 से 6 फिल्में हाथ में थी, इस सेकेंड इनिंग के बाद उन्होंने 25 से 30 फिल्मों में काम कर लिया है। वो ronit roy जो एक टाइम पर 4 किलोमीटर पैदल जाते थे अपने भाई के घर खाना खाने के लिए, आज उनके पास पोर्शे, ऑडी, हर तरह की लग्जरी गाड़ी है। और उन्हीं ronit roy ने पनवेल में एक बहुत बड़ी जगह खरीदी है जहां पर वो ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट बनाने वाले हैं। वहां पर वो बॉडीगार्ड्स को, सिक्योरिटी गार्ड्स को ट्रेन करेंगे। तो आज हमने आपको बताया ronit roy के ज़िंदगी का वो दर्दनाक किस्सा जिसने कभी भी ज़िंदगी में कोई गलत फैसला नहीं किया, किसी के साथ गलत नहीं किया, लेकिन हालात ने उसके साथ बहुत गलत किया, लेकिन वो उनसे लड़े और लड़कर जीत के निकले। ronit roy की इस स्टोरी से मैं तो बहुत ही ज़्यादा इंस्पायर हुई हूँ। क्या आप भी इस स्टोरी से इंस्पायर हुए हैं? अगर हाँ तो ronit roy के लिए एक कमेंट ज़रूर छोड़िए। कब, क्यों और कैसे में आज के लिए बस इतना ही। लाइक करें हमारा फेसबुक पेज Bollywood Thikana, फॉलो करें हमें इंस्टा पे और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल Bollywood Thikana. फिल्म पहला ब्रेक स्टार बन गए हैं फिर से। ये सभी फिल्में यानी कि रोहित रॉय, रोहित जिस वक्त इनफैक्ट कई महीनों तक 4 किलोमीटर और खुद ही घर पर बैठकर, और ऐसा उन्होंने कई महीनों तक लगा नहीं। जिंदगी इस कदर बीत रही थी का तब एकता कपूर ने।